आयार सी टीसी खेला हो वे तो देखो आयार सी टीसी में हमने सुभई डिसकस किया था क्या हो सकता है और बैसा हुआ भी और उसके ऑद जब डिसीजन विढरा हुआ उसके बाद आपने देखा रिकवरी कर ली इस टॉक या परसो इवन कभी कभार ऐसे मौके आते हैं और मौके पे मैं बिल्कुल भी चूकता नहीं हूँ सिंस थोड़े दिनों पहले की बात है एसीन पेंट में भी सेम कंडिशन आने वाली थी आई ही चुकी थी क्लैरिफिकेशन थोड़ा जल्दी आ गया उनका उनमें एक बिसल ब्लोवर ने बोला था कि वही कुछ ऐलेकेशन लगाये थे और उसमें भी गरावट आने का चांस था लेकिन उसके बाद चांस आये नहीं उन्होंने क्लैरिफिकेशन दे दिया और बहां भी मैं काफी आप्टिमेस्टिक था काफी नीचे के मैंने बाइंग डेबल पे जी डी टी लगा रखे थे लिमिट ओडर डाल लखे थे आएगा तो ठीक है नहीं तो वह बहीं से रिकवरी दिखा दी लेकिन बहां पर भी हमने एक डिप लगा रखी थी तो स्टॉक मार्केट में इस तरीके से चलता रहता है तो जो लोग नहीं आएं वो लोग जल्दी सीख जाएंगे जल्दी नहीं सीखेंगे तो इस तरीके की कहानिया होती रहती है आप टाइम टू टाइम सीख ही जाएंगे और हमेशा टाइम देना है आपको मार्केट में तभी आप successful बन पाएंगे trader चाई investor अब बात कर लेते हैं IRCTC तो IRCTC को सुपह मैंने वीडियो बनाई थी मैंने आपको बताया था कि इसमें भारी ग्राबार आठ सकती है और सेम बैसे हुआ 10% का circuit हटा फिर 15, 20, 25 और मैंने कहा था 700 रुपए का आसपास मुझे काफी बढ़िय देख रहा है तो 700 रुपए पर खरीज सकते हैं तो जिनने खरीदा बैल एंड गुड आप अपनी फीट थफ़त पा सकते हैं क्योंकि उसमें जो situation थी उसमें खरीदना मतलब साइद मुझे ऐसा लग रहा है कि रिटेर इंवेश्टर यह सूच रहते हैं साइद यह 300 ना चला जाए तो उसमें जो खरीदा है जिनोंने उस panic situation में खरीदा है जहां हम खरीदते ही हैं panic situation में आपको पता ही है तो वो खुद को अच्छा समझ सकते हैं कि हमने काफी अच्छा अपनी psychology को ट्रेंड कर लिया है इस stock market में और बहुत ही बड़िया बात कर लेते हैं ख़बर बिड्रो दिसीजन और यह खबर चाहिए है कई सारे निवज आर्टिकल आपको मिल जाएंगे हर जगह पर चाहिए है देख सकते मिलिष्टी ओ रेलवे बिड्रो कर लेंज फी डिसीजन और यह चाहिए खबर तो अब घबराने की जरूत नहीं है चार्ट पर थोड़ा बात सकते हैं यहां पर आप लाल सकते हैं और सुबही बताया था मैंने तो जिन्नों ने मां खरीद लिया अच्छी बात है और अभी के लिए अब दुबारा मुझे लगता नहीं है कि 600 रुपए के आसपास 800 रुपए के आसपास 800 900 की रेंज में लेकिन अब बहां जो लेवल ता मैंने आपके साथ सेयर कर दी और मैंने यह भी बता दिया कहां तक गिर सकता है उसके बाद मुझे यह भी नहीं बता था कि अचानक से वह अपना जो फैसला है उसको बापिस ले लेंगे और उसके बाद रिकवरी आई गई यहां आपने देखा होगा तो आयर सी टी सी पे मे 800 रुपे के आसपास तो मिलने से रहा तो जिन्हों ने उससे में खरीद लिया बैलन को नहीं तो 800 रुपे के आसपास एक डिप लगा सकते हो नीचे जाएगा तो बैक अप दा माइंड यह जरूर सोचके रखना है कि भाई नीचे जाएगा हो सकता है कल कोई सी और निगेट आप चला था और बहुत भगाया गया था स्टॉक स्प्लिट की न्यूज के बाद से स्टॉक बिल्कुल रॉकिट हो रखा था कुछी दिनों में पच्चिस सो से चला गया था 6000 से उपर और अभी के लिए एक चीज और मैं आपको बता दूं जिनों ने भी स्टॉक इसको आय दाएगा तो इसमें स्टॉक में ज्यादतर जो भी स्टॉक होती होती है और इसका पहले का भी प्रीवियस चार्ट देखोगे अगर उठाके तो बहां पर कोबिट के बाद इसमें ग्राबट हुई थी 900-800 के आसपास गया था उसके बाद यह एक हजार से 12-1300-1400 जहां पर साय था लगबग लगबग एक साल कांसलोडेशन किया है तो पेसेंस आपको पता है की है स्टॉक मार्केट में तो पेसेंस जिन्हों ने रखे थे उनको बहुत ही अच्छे रिटन दिये थे कुछी दिनों में इसने 200-300-300% के रिटन दिये थे और जब लोग इसके पीछे भ किलवा लिया जो आज गिराबट हुई थी और हमारे जैसे जो बंदे थे हमने तो गाइड किया भी था कि यहां पर माल खरेदना ना की बेंचना और सुबह भी मैंने बताया था कि लॉस बुक करने जूरूत नहीं आयर सीटी सी ऐसा स्टॉक नहीं है कि उसमें लॉस बुक क होना चाहिए आप सोचो कि दो मेहने तीन मेहने कुछ होगा तो वह नहीं होने वाला तो जो मेरे वियू थे जो मैं आपको बताना चाहता था तो मैंने बता दिया अभी भी लॉस बुक करने जूरूत नहीं अगर उपर कहीं खरेदा हुआ है इवन जब भी नीचे जाएगा तो बहाँ पर आपको कुछ और कॉंटिटी एड कर सकते हैं और कई सारे लोगों की ये भी सवालते हैं इस टॉक उनको दिख नहीं रहा किसी किसी ब्रोकर में तो भई कहां से सेल करें तो वह इस टॉक नहीं दिख रहा कोई बात नहीं दिख जाएगा एक दो दिन में हो सकत अपका ऐसा नहीं नहीं कि नहीं कि इस्टाक नहीं तो बहुत सब्सक्राइब